हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। आरसी जिसको शीशा कहा जाता है, इसको दर्पण भी कहते हैं, अंग्रेजी में मिरर भी कहते हैं। मिरर के किसी न किसी रूप में इस्तेमाल किया था। इसके अलावा हमारे ड्रेसिंग टेबल, मेकअप रूम, घर में, ऑफिसों में सब जगह मिरर किसी न किसी रूप में इस्तेमाल किया जाता है। For more explanation about mirrors तो हम तीन एक्सपेरिमेंट करते हैं और आज कुछ नया।
तो ये मिरर है, इनको हम स्फेरिकल मिरर कहते हैं क्योंकि उन्हें स्फीयर के टुकड़े होते हैं। यह दो तरह का होता है, एक में तो ये उभरा हुआ होता है और ये दबा हुआ होता है। दूसरी की बनावट भी सेम होती है, इसमें ये दबा हुआ होगा, इसमें उभरा हुआ, लेकिन इसमें उभरे हुए हिस्से में पॉलिश किया जाता है,
इसमें उभरे हुए हिस्से पे पॉलिश किया जाता है और जो दबा हुआ हिस्सा है पिचके हुए हिस्से से रिफ्लेक्शन होता है। तो इस तरह से इसको हम अवतल दर्पण कहा जाता है। स्फीयर का ही एक पार्ट होता है। इस स्फीयर से जिससे इसको बनाया गया है तो उसका भी एक सेंटर होगा। तो हम अगर इसको चित्र में दिखाना चाहते हैं तो हम फिगर में इसको इस तरह से ड्रॉ करते हैं। सी का जैसा अंग्रेजी अक्षर आपका सी होता है उस तरह से हम इसको दिखाते हैं, क्योंकि इसके इस हिस्से पर पॉलिश किया गया है, जैसा ये है इस तरह से मैंने इसको दिखा दिया। अब क्या इसके इस हिस्से पर पॉलिश किया गया है, इसलिए पॉलिश को हम फिगर में पॉलिश किया है तो पॉलिश की हुई जगह चीज़ को हम इस तरह से दिखाते हैं। ये जो होता है इस पर इमेज का फॉर्मेट के इमेज का फॉर्मेशन किस तरह से होता है वो डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट हमने कहाँ पर रखा हुआ है। पहली स्थिति ये आती है जब हम if object is away from centre of curvature, अर्थात अगर हम वस्तु को वक्रता केंद्र से दूरी पर रखें। वक्रता केंद्र क्या होता है, ये किसी का टुकड़ा होता है, किसी गोले का, उस गोले का कि जो केंद्र होता है उसको हम वक्रता केंद्र कहते हैं हिंदी में, और अंग्रेजी में कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो इसका रेडियस होता है उसको हम रेडियस ऑफ कर्वेचर अथवा वक्रता त्रिज्या कहते हैं। में आते हैं if object is away from the C, अर्थात सी का मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये कोई मिरर है, ये किसी स्फीयर का पीस होगा तो उसका सेंटर लगभग लगभग यहाँ पे होगा। इसको यदि वस्तु वक्रता केंद्र से दूरी पर है, अर्थात इस ऑब्जेक्ट को हम थोड़ा दूर पे ले जाते हैं, मान लेते हैं हम इतनी दूरी पे ले जाते हैं और यहाँ पे मैं इसको किसी तरह से टिका देता हूँ, फिर देखते हैं कि हम इसका इमेज किस तरह से फॉर्म्ड होता है। फिलहाल मैं इसको ऐसी हैंड पे पकड़ लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ इसका इमेज किस तरह से फॉर्म्ड हो रहा है।
इस मिरर में इसका इमेज अगर मैं आपको दिखा पा रहा हूँ, इस, इसको और नज़दीक ले आता हूँ मैं, इसका इमेज जो है उल्टा फॉर्मेड हो रहा है। तो इस तरह से अब मैं खुद इसके सामने आ गया हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये मेरा जो इमेज फॉर्मेड हो रहा है ये उल्टा इमेज फॉर्मेड हो रहा है और छोटा इमेज फॉर्मेड हो रहा है। मिरर में डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट कहाँ पर रखा गया है। जो अभी मैंने प्रैक्टिकल किया उसको मैंने फिगर में इस तरह से ड्रॉ कर लिया। If object is away from C क्या होता है, इस तरह से आएगा। ये रे यहाँ से टकराता है तो यहाँ से टकराने के बाद रे इस तरह से मुड़ जाएगा। जिस पॉइंट पर मुड़ता है उसको हम लेंस का फोकस लेंथ कहते हैं। ये लेंस का फोकस है, यहाँ पर किरण इकट्ठा होती है, पड़ेगी इस तरह से पड़ती हैं, ये आई इस तरह से, और ये जो है मिरर से टकरा के जिस रास्ते से आई थी उसी रास्ते ये वापस चले गई। तो ये इसका एक इमेज फॉर्म्ड होगा। अगर ये वस्तु ए बी है, ए बी, तो इसके इमेज को हम ए डैश बी डैश से दिखाते हैं, दिखेंगे। और जो ऑब्जेक्ट होता है उसी का नेम उसकी इमेज में डाला था, A dash B dash image इसका यहाँ पर क्रिएट हो रहा है। और ये इमेज जो है छोटा भी होगा, उल्टा भी होगा, क्योंकि उसमें रे का इसी तरह से वापस चले जा रही और ये रे आई तो यहाँ से मुड़ गई। और ये इसका, इसको हम वक्रता केंद्र अर्थात सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं। स्फीयर का ये सेंटर होता है, इसको अंग्रेजी में सेंटर ऑफ कर्वेचर कहा जाता है। कर्वेचर हमारा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को हिंदी में वस्तु कहा जाता है किसी। तो ये थी हमारी स्थिति। और ये जो मिरर है, ये सारे मिरर जितने भी गोलीय दर्पण कहा जाता है, गोलीय दर्पण को हिंदी में स्फेरिकल मिरर कहते हैं, क्योंकि ये किसी न किसी स्फीयर के टुकड़े होते हैं। इस, ये दो तरह के होते हैं, या तो ये, ये उभरा हुआ होगा अथवा कोई भी चीज़ दबी हुई होगी। गोले में दो ही स्थिति होती है। इसके अलावा अगर समतल होता है तो उसको हम समतल दर्पण कहा जाता है, अर्थात इसको हिंदी में गोलीय दर्पण कहा जाता है, क्योंकि कोई न इसी गोले के ये टुकड़े होते हैं। मिरर सभी के घरों में होता है। तो ये हमारे पास plain mirror है, जिसका इस्तेमाल हमें हम सभी लोग सेविंग करने के लिए अथवा लेडीज लोग अपने ड्रेसिंग टेबल में करते हैं मेकअप वगैरह में, क्योंकि हमारे प्लेन को हम इसके थ्रू जो इमेज बनता है वो उतना ही बनता है जितना हमारा एक्चुअल इमेज है, और जो मिरर से पीछे बनता है इसका इमेज हमेशा मिरर से पीछे बनता है। ये हमारा plain mirror है। plain mirror को अगर हम फिगर के थ्रू ड्रॉ करना चाहें तो ये इस तरह से ड्रॉ किया जाता है।
और ये जो हिस्सा मैं आपको दिखा पा रहा हूँ सामने का जो इसका ये हिस्सा है, ये पोर्शन है जिसमें, जिससे ये रिफ्लेक्ट करता है, लौट जाता है। इसको दिखाने के लिए हम इस तरह से हम रख देते हैं और यहाँ पर हम एक प्रकाश स्रोत इस तरह से ले लेते हैं और इस पर जब हम टकराएंगे, क्योंकि इस समय हमारे पास रोशनी है इसलिए हम थोड़ा कमरे में डार्क कर लेते हैं और देखते हैं कि plain mirror के द्वारा लाइट का रिफ्लेक्शन किस तरीके से होता है। आमतौर पे ये रे जो है इस तरह से इस पर प्रोजेक्ट किया जाता है तो ये मिरर पे ऐसे आती हैं, इस तरह से इसमें रे आती हैं तो रे रिफ्लेक्ट हो करके और मिरर से रिफ्लेक्ट होकर यहाँ पर मेरे छत की तरफ चले जाती हैं। तो इसी तरह से ये लाइट का plain mirror के द्वारा रिफ्लेक्शन होता है। ये समतल दर्पण के आगे मैं कोई भी ऑब्जेक्ट रखता हूँ, सपोज ये स्केच पेन रख दिया है या मोबाइल भी है, कोई भी चीज़ है, तो स्केच पेन का ऑब्जेक्ट मेरा यहाँ पर रखता है, रखा है। Let suppose the distance from sketch pen from mirror, मान लेते हैं अगर ये डिस्टेंस सिक्स सेंटीमीटर का है तो इसका इमेज मिरर के पीछे सिक्स सेंटीमीटर पीछे बनेगा। अर्थात जितने डिस्टेंस में ऑब्जेक्ट को रखा जाता है उतने ही डिस्टेंस पर इसका इमेज दर्पण के पीछे बनता है। The distance from the plane mirror of an object is distance behind the mirror. वस्तु का दूरी पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ होता है। ये इस तरह से अगर कोई गोला है और हम इसके इतने हिस्से को काट देते हैं और यहाँ पे हमने पॉलिश कर दिया है, ये, ये गोली दर्पण का क्या हो जाता है, इस तरह से आ जाता है। ये है जैसे हमारे बाइकों में लगे होते हैं, पहाड़ के मोड़ों पर लगे हुए होते हैं, तो ये गोली दर्पण है क्योंकि ये हिस्सा इसका उभरा हुआ है और ये हिस्सा दबा हुआ है। जिस जो हिस्सा हमने पॉलिश किया हुआ है उसको हम चित्र में इस तरह से दिखाते हैं और जहाँ से लाइट को रिफ्लेक्ट होता है ये लाइट का रिफ्लेक्शन होता है। हो रहा है जैसा कि आप देख पा रहे हैं, चाहे मैं कहीं पर भी आ जाऊँ, इसको इसी को मैं आगे पीछे खिसका सकता हूँ, तो इससे एक ही तरह का इमेज फॉर्मेट होगा और वो क्या होगा, मेरा जो इमेज है वो इससे आगे की तरफ को बनेगा, तो ये हमेशा इसके पीछे कभी नहीं आएगा। ये इसी मिरर का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है, सड़क के मोड़ों पे होता है, मेट्रो स्टेशन, बस स्टेशन और रेलवे स्टेशन वगैरह में भी अगर कोई दूर से आने वाली चीज़ है तो उसका इमेज ये फॉर्मेट करता है। अगर हम एक्सपेरिमेंट के लिए हम इसको इस पर अटका देते हैं जिसमें यहाँ पर स्टेबल हो जाता है इस तरीके से। इसको अगर हम फिगर में ड्रॉ करना चाहते हैं तो हम फिगर में इसको इस तरह से ड्रॉ करते हैं। मान लेते हैं ए बी मेरा एक ऑब्जेक्ट है, स्ट्रेट लाइन में चलेगा।
और इससे टकरा करके ये क्या है, इधर को मुड़ गई है, इस तरीके से मुड़ जाती है, क्योंकि इसका एक हिस्सा कलई किया हुआ होता है, इसलिए इसमें आने वाला रे यहाँ से टकरा के बाउंस हो जाता है, बाउंस होके चौड़ाई में मुड़ जाता है, ये नहीं होता है, ये इकट्ठा होता है। और अगर हम इसी ऑब्जेक्ट की बात करें और इस ऑब्जेक्ट में अगर एक रे ऐसे पड़ती है इस तरीके से, तो ये जहाँ से आई है उसी दिशा में चली जाती है। अगर हम इन दोनों को पीछे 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 इस तरह से मुड़ा मिला देते हैं तो इस, इसका जो इमेज फॉर्मड होता है वो यहाँ पर एक छोटा इमेज फॉर्मड होता है। तो यहाँ पर यहाँ से एक रे आया और इससे टकरा करके चला गया है ये। और दूसरा अगर हम बात करें, एक रे इसमें यहाँ पर आया और वो जहाँ से आया था वहीं को चला गया। अगर हम इस लाइन को पीछे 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 इस तरह से मुड़ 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 जाते हैं और ये इसको भी हम पीछे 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 इस तरह से मिला देते हैं, तो जो ये दोनों जिस पॉइंट पर टच होते हैं, मान लेते हैं ए बी हमारा ऑब्जेक्ट था ए बी, और ये ए डैश बी डैश पे यहाँ पे आए थे, तो इसका हमेशा वैसा ही इमेज बनेगा जैसा होता है, उससे हमेशा छोटा बनता है और ये इस जगह पर बनता है।
उम्मीद करता हूँ आज के इस वीडियो से आपको कुछ न कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। अगर आपने चैनल पर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, साथ ही अपने मित्रों के साथ शेयर करें। आने वाले वीडियोस के साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को ऑल पर हिट कर दें। इसी प्रकार का एजुकेशनल और टेक्निकल कंटेंट आपको इस चैनल पर मिलता है। मिलते हैं अगले एपिसोड में फिर एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye and have a nice day.